अभी जो भी कानून है या जो भी सिस्टम है, इसमें कोई दिक्कत हो रही है आपको? न्याय नहीं मिल पा रहा?
नहीं जी।
नहीं मिल रहा। कोई तो कोई तो जगह होगी ना, जैसे बेनजीर आपको लगता है।
सर मेरे को घर से बाहर निकाला, जीने पे को घसीटते हुए घर, मतलब फिर मेरे पास में नोटिस भिजवाए गए।
हम्म
नो, मेरे नोटिस में ये भी नहीं लिखा हुआ है वो मुझे कैसे डिवोर्स दे रहा, खाली मुझ पे एलिगेशन लगा दिए कि एक साल से भागी हुई है और मैंने तेरे को टाटा बाय बाय कर दिया, तू जा।
हम्म।
अरे भाई तेरे को तलाक देनी तो सामने दे।
मैं आता हूं आपके साथ जो हुआ उस पर डिटेल में बात करते हैं, लेकिन पहले तो ये हमारे लोग तो ये समझते हैं कि तलाक के बिदत, तीन बार में तलाक बोल देने के बोल देना और कह देना कि हमारा डिवोर्स हो गया, वो तो प्रतिबंधित हो गया।
जी जी।
सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया ये गलत है और सरकार ने कानून भी बना दिया, उसके बाद भी सुनवाई नहीं हो रही आपकी बेनजीर।
जो मुझे तलाक दिया गया है वो तलाक हसन है। इसके अलावा और जो तलाक गोइंग ऑन है वो तलाक एहसन है, क्योंकि जैसे आप सभी को पता था तलाक तीन तलाक बैन हो गया, मुझे भी यही पता था कि तीन तलाक बैन हो गया। मैं बहुत श्योर थी।
हम्म।
जब मुझे तलाक का पहला नोटिस, इस तरीके का नोटिस किसी थर्ड पर्सन, कोई जीएम अख्तर है, उसने मेरे हस्बैंड के बिहाफ पे भेजा, मैं इतनी श्योर थी कि मैं अगले दिन पुलिस थाने जाऊंगी और उस उसकी कंप्लेंट करूंगी और बिना वारंट उसको जेल होगी। मैं इतनी, ये तलाक हसन है, तलाक हसन का नोटिस है, ये थर्ड नोटिस,
ये तलाक हसन है, तो ये तो वैलिड, हमारे यहां पर वैलिड डिवोर्स माना जाता है ना मुस्लिम समुदाय में इसको।
शौहर का साइन नहीं इस पर नहीं, शौहर का इस पर साइन भी नहीं है।
मैं वैसे ही पूछ रहा हूं, तलाक तलाक बिद्दत बैन हुआ है, गुनाह बना दिया गया है, बाकी तलाक हसन जो इनको ये दिया गया, ये तो वैध तरीका है ना तलाक
सिग्नेचर तक नहीं है हस्बैंड की।
देखिए, तलाक हसन बैन हो गया है, लेकिन जो चार तरीके की प्रैक्टिस सुप्रीम कोर्ट और आई है, तलाक हसन है, तलाक एहसन है, तलाक बाइन है, तलाक किनाया है।
देने का वैसे। हम्म।
एक महिला को कलबुर्गी से आई है, वो एमबीबीएस एमएस गायनोलॉजिस्ट है, उसके हस्बैंड एमबीबीएस एमडी हैं, डॉक्टर हैं, सास ससुर भी डॉक्टर हैं। उन्होंने कहा कि तलाक किनाया, किनाया का मतलब जा मैंने तुझे आज़ाद किया, जा मैंने तुझे आज़ाद किया, जा मैंने तुझे आज़ाद किया, और तीन बार कह के न कोई मेहर की रकम, न कोई मेंटेनेंस, न गुजारा, कोई गुजारा, और डॉक्टर को बाहर।
देखिए सवाल हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि तीन बार ट्रिपल तलाक बैन हुआ तो उसके बाद लोगों को लगता है कि अब जो तरीका बाकी बचा है वो सही तरीका होगा, वो वाजिब तरीका होगा, तो उस पर सवाल अभी क्यों नहीं उठ रहे हैं। तो ये जो इनको जिस तरीके से, ये तो लीगल नोटिस है, वकील का नोटिस है जो इनको दिया गया, ये तब भी कह रही हैं कि ये गलत है और इसको अदालत में चैलेंज कर रही है, लेकिन आपके हस्बैंड ने आपको तलाक, उन्होंने मान लिया कि तलाक हो गया है,
हाँ, उन्होंने मान लिया कि तलाक हो गया, उन उन्होंने दूसरी शादी भी कर ली और
उनकी शादी हुई दोबारा, शादी भी कर ली है, यानी वो अपनी तरफ से बिल्कुल आजाद हो गए और आप अभी भी कोर्ट में चक्कर काट रही हैं।
बिल्कुल आजाद हो गए। मैं अभी भी कोर्ट में चक्कर अपने बच्चे को लेकर काट रही हूँ।
और पैसा कितना मिला इनको?
अबे आता हूं, ये आपको कितने नोटिस मिले ऐसे?
ऐसे तीन नोटिस मिले हैं, दो मुझे आ, मेरे घर पे डाक के थ्रू आए थे, स्पीड पोस्ट आया था, प्राइवेट स्पीड पोस्ट, कोई आ, इंडियन पोस्टल उसके थ्रू भी नहीं था, प्राइवेट स्पीड पोस्ट से थे, और एक जीमेल पे था लास्ट।
मेल पर नोटिस आए
हाँ, ये थर्ड वन जो है ये मैंने प्रिंट आउट निकाला है, ये मेल पे आया था मेरे जीमेल अकाउंट पे।
कितने महीने में? दो महीने के अंदर, तीन महीने में तीन नोटिस उन्होंने आपको वकील के भिजवाए कि ये आपका फाइनल नोटिस है, और उसके बाद तलाक मान लिया उन्होंने।
तीन महीने के अंदर तीन नोटिस जी, ये फाइनल नोटिस है। उन्होंने तलाक मान लिया, अब तुम मेरी बीवी नहीं, बाकायदा मीडिएशन में गाजियाबाद की कोर्ट में जो हमारा केस मीडिएशन में गया, वहां बैठ के उन्होंने बोला जी मेरा तो शरीयत से तलाक हो गया और शरीयत में आपका कोई रोल नहीं है। बाकायदा उन्होंने वकीलों से बैठ के मीडिएटर से बोला कि इस देश की अदालत का रोल मेरे तलाक में नहीं है, मेरी शरीयत में नहीं है, शरीयतन एज उसमें लिखा है, आप पढ़िएगा, as per Muslim personal law मेरा डिवोर्स हो चुका है। वो
Notice of pronouncement of third and final talaq in three different settings sittings as per Muslim personal law under talaq Hasan.
जी, और तलाक हो गया।
और तलाक हो गया आपका।
और
आपको क्या बोला आपने फिर कोर्ट कचहरी किया, पुलिस ने क्या बोला?
हाँ, मैंने जब पहला नोटिस आया तो मेरा पहला वही था कि जैसे हम पुलिस के पास जाते हैं तो हम, मैं और मेरी फैमिली बहुत अश्योर थे कि इसको सजा दिलवानी है। हम मॉर्निंग में पुलिस थाने गए, वहाँ पुलिस थाने में ये लेटर दिखाया, पहला लेटर, और बताया उसने हमें तीन तलाक दिया। जब वहां पे वो लोग इत्मीनान से बैठे तो बोले मैडम ये तीन तलाक नहीं है, उसने सामने दिया। हमने कहा नहीं सामने नहीं दिया, सामने नहीं आया, और फोन पे मुझे ब्लॉक कर दिया। मैंने उसे कॉल करा, कॉल कर जब लेटर मिला तो जाहिर सी बात मैं कॉल करूंगी, ये कौन शख्स तुम्हारे बिहाफ पे भेज रहा है। तो उसने मेरे नंबर, मेरी फैमिली के नंबर ब्लॉक कर दिए, उसने मुझे व्हाट्सएप से भी ब्लॉक कर दिया, सोशल साइट से भी ब्लॉक कर दिया। उसके बाद पुलिस ने हमें ये बताया मैम ये तीन तलाक नहीं है, तीन तलाक वो होता है जो आमने सामने बैठ के देते हैं, ये आपका तलाक हसन है जो कॉरेस्पॉन्डेंस से तलाक है, इसका हमारे पास कोई लीगल राइट नहीं है कि हम अपने आपके हस्बैंड को गिरफ्तार तो छोड़ो, एक कॉल भी करके पूछ लें तूने क्या नोटिस भेजा है, ये भी हमारे पास राइट नहीं है, ये आपका पर्सनल लॉ का मैटर है, सॉरी मैडम। ऐसे मतलब ऐसे पुलिस वालों ने हाथ जोड़ लिए थे, सॉरी मैडम हम कुछ कर ही नहीं सकते, हम करना चाहते हैं, अगर मेरे पास मेरे बॉडी पे ये पुलिस की वर्दी ना हो तो, तो आप मेरी सिस्टर हो, लेकिन जब मैं पुलिस की वर्दी पहन लूं तो बेनजीर जी मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा।
कि हम कुछ कर ही नहीं सकते इसमें।
इस देश के कानून के मुताबिक वो शख्स आजाद है, मैं उससे पूछ भी नहीं सकता फोन करके।
तो मतलब अश्विनी जी बदला केवल ये कि पहले जो आमने सामने बैठकर बीवी को तलाक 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 कह देता था और सोचता था तलाक हो गया, अब वो तीन चिट्ठी भेज देता है और तलाक हो जाता है।
तीन चिट्ठी तीन चिट्ठी भेज दे, तीन बार ईमेल भेज दे, तीन बार व्हाट्सएप भेज दे, तीन बार कुरियर भेज दे, तीन बार रजिस्ट्री चिट्ठी भेज दे, तीन बार एसएमएस भेज दे, हो गया।
हम्म हम्म।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।